हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है अतुल जैन और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं आप सभी के सामने समय समय पर लेकर आता हूं कुछ ऐसी खबरें, कुछ ऐसी बातें जो आपकी UPSC की तैयारी को एक सही दिशा देने की कोशिश करती हैं। तो अगर आपने इकोनॉमिक्स को थोड़ा भी पढ़ा है या आपने नहीं भी पढ़ा और आप जनरली अखबार में, समाचार पत्रों में, न्यूज में सुनते रहते हैं इकोनॉमिक्स के बारे में थोड़ा बहुत, तो इस बात की पर्याप्त संभावना है कि आपने आरबीआई का नाम तो सुना होगा। इस बात की पूरी पूरी संभावना, शायद ही ऐसा कोई होगा जिससे जो ये कहेगा कि ये reserve bank of india या फिर आरबीआई क्या चीज है, मेरे को इसकी कोई जानकारी नहीं है। अगर आपने भारत का कोई भी करेंसी नोट देखा है, जो कि आपने देखा ही होगा निश्चित तौर पे, तो भी आप आरबीआई को जानते होंगे। आरबीआई का नाम हर करेंसी नोट पे होता है, आरबीआई के गवर्नर का दस्तखत हर करेंसी नोट पे होता है और आरबीआई जो है आमतौर पे समाचारों में भी रहता है। तो आरबीआई जो है उसके बारे में आज हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। अगले 15-20 मिनट, 20 मिनट हम लोग चर्चा करेंगे आरबीआई से जुड़ी हुई एक छोटी सी चर्चा। और यह चर्चा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि 1 अप्रैल 1935 में जो है आरबीआई का गठन किया गया था। 1934 में जो है आरबीआई एक्ट आया था। तो एक अप्रैल को आरबीआई के बनने की जो है एक तरह से उसका नब्बेवां वर्ष अपने कार्यकाल का शुरू हो गया है। तो 90 वर्ष का एक लगभग इतिहास आरबीआई का है और इस इतिहास में बहुत सारे उतार चढ़ाव आरबीआई ने देखे हैं। बहुत सारे भारत की अर्थव्यवस्था एक परतंत्र देश के अर्थव्यवस्था के तौर पे आरबीआई बनाया गया था जब भारत एक परतंत्र देश था, लेकिन उसके बाद एक आजाद देश, एक समाजवादी देश और उसके बाद 1991 के बाद एक आर्थिक तौर पर लिबरल देश, एक उदारवादी देश, इन सभी मोड़ों को आरबीआई ने देखा है। तो आरबीआई का इतिहास जो है वो वास्तव में भारत की अर्थव्यवस्था का इतिहास है। तो अगले 10-15 मिनट में हम आरबीआई की संरचना को समझेंगे, थोड़े से उतार चढ़ाव को समझेंगे, ताकि हम समझ पाएं कि आरबीआई जो है वो किस तरह से देश की अर्थव्यवस्था में एक प्रकार का भागीदार रहा है। ठीक है, चलिए ये क्लास शुरू करने के पहले मैं आपको बता दूं कि भाई 4 अप्रैल 2024 हमारे P2I बैच से जुड़ने का आखिरी दिन है। एजे लाइव कोड आप लगा सकते हैं, 29,999 में जुड़ सकते हैं। अब आपको P2I बैच की सामान्य सुविधाओं के साथ के साथ आपको जो है ये भी आपको साथ में मिलेगा, जो आपको 18 किताबें जो हमारी हो गई हैं वो भी आपको साथ में मिलेंगी। तो आपको 29,999 में इस बैच को लेने के बाद कुछ भी और खरीदने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। पूरी तैयारी आपकी UPSC की इस कोर्स से हो जाएगी। तो देर मत कीजिए, एजे लाइव कोड लगा के 29,999 रुपए में आज ही आप इस बैच से जुड़ जाइए। चलिए अब आते हैं आरबीआई पर। तो यार आरबीआई की स्थापना जो है वो करी गई थी एक आरबीआई अधिनियम के तहत। एक आरबीआई अधिनियम लाया गया था 1934 में उसके तहत आरबीआई की स्थापना की बात करी गई थी और 1 अप्रैल 1935 को आखिरकार आरबीआई भारत में एग्जिस्टेंस में आया। एक, एक अप्रैल 1935 को जो है आरबीआई भारत में एक चर्चित एक संस्था के तौर पे अपने एग्जिस्टेंस में आया, उसने जन्म लिया। ये जो संस्था बनी, ये संस्था बनी थी इस आधार पे कि यार भारत में उस समय तक कई सारे बैंक हो चुके थे, तो विचार ये था कि इन बैंकों को रेगुलेट करने के लिए, इन बैंकों पे नियंत्रण करने के लिए, इन बैंकों पे नजर रखने के लिए किसी एक संस्था की जरूरत है, जिसके लिए एक आयोग बनाया गया था जिसका नाम था भारतीय मुद्रा व हाँ भारत, जिसका नाम था हिल्टन यंग आयोग। इसका, इसको भारतीय मुद्रा भारतीय मुद्रा व वित्त पर आयोग, यह इसका आधिकारिक नाम था, लेकिन वास्तव में इसको हिल्टन यंग आयोग के नाम से जाना जाता है। हिल्टन यंग आयोग जो है यह इसका वास्तविक नाम था, इस नाम से ज्यादा मशहूर है। हिल्टन यंग आयोग की सिफारिश पर इसको बनाया गया था। और शुरुआत में यह सरकारी बैंक नहीं था, आपको जान के हैरानी होगी, शुरुआत में आरबीआई एक प्राइवेट बैंक था, यानी कि शुरुआत के दिनों में आरबीआई जो था वो एक शेयर होल्डर्स का बैंक था कि भाई बड़े बड़े उद्योगपति आपस में जिस तरह से उस समय बैंक बनते थे वो अपना पैसा निवेश करते थे और अपने पैसे के अनुपात में ही उनके पास शेयर होल्डिंग होती थी कि भाई उनके पास जो है कितनी शेयर होल्डिंग होने वाली है। 1947 में देश आजाद हुआ। देश की आजादी के बाद देश की निश्चित तौर पे आर्थिक जो प्राथमिकताएं थी वो परिवर्तित हुई। एक आजाद देश में विकास हमारा प्राथमिक फोकस बन गया। अंग्रेजों की सरकार में एक विकास कभी भी हमारा बहुत बड़ा फोकस नहीं था, लेकिन आजाद होने के बाद भारत सरकार एक नियोजित तरह से भारत का विकास करने लगी। और ऐसे में पहली आवश्यकता यह महसूस हुई कि यार हमारे बैंकों का जो रेगुलेटर है उसको तो सरकारी होना ही पड़ेगा। तो उन्नीस सौ उनचास में सरकार ने निर्णय किया और उन्नीस सौ उनचास में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। यानी कि अब जो है आरबीआई पूरी तरह से सरकार द्वारा ओन्ड, सरकार का पूरी तरह से 100% मालिकाना हक हो गया reserve bank of india पे। किसी भी शेयर होल्डर का इस पर किसी प्रकार का कोई अधिकार नहीं रहा, पूरी तरह से यह भारत सरकार के अधीन आ गया। ठीक है, आरबीआई को जो प्रमुख काम दिए गए, जो प्रमुख काम आरबीआई करता है वो क्या है? जैसा कि आपको मैंने पहले भी बताया है कि देश की जो मौद्रिक नीति होती है, मौद्रिक नीति बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। जब मैं इकोनॉमिक्स में पढ़ाता हूं तो कई मेरे ख्याल से 7-8 लेक्चर्स का समय इसमें लगता है। P2I batch में भी मौद्रिक नीति मेरे ख्याल से 3 लेक्चर्स लेती है पूरे, तो अपने आप में बहुत बड़ा विषय है। मौद्रिक नीति का मतलब क्या है? देश की अर्थव्यवस्था में मुद्रा का प्रवाह।
कि देश की अर्थव्यवस्था में मुद्रा का प्रवाह जो है वो कितना होना चाहिए, वो कैसे होना चाहिए, और जो है उसके लिए उस पर नियंत्रण कितना होना चाहिए। उस पर नियंत्रण का जो कहते हैं आधार, कि भाई उसको किस तरह से अगर आपको रोकना है तो आप कैसे रोकेंगे, बढ़ाना है तो आप कैसे बढ़ाएंगे, इस तरह की चीजों को लेकर यह हम सीधे सीधे कह सकते हैं कि भारत में मौद्रिक नीति का मालिक reserve bank of india है। आमतौर पर किसी भी देश की अर्थव्यवस्था दो तरह की नीतियों से चलती है, एक होती है मौद्रिक नीति और एक होती है राजकोषीय नीति। मौद्रिक नीति मतलब आपकी अर्थव्यवस्था में मुद्रा की मात्रा कितनी है, और राजकोषीय नीति मतलब जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि सरकारी खजाना, आपके देश का जो खजाना है उसमें आय कहां से हो रही है, खर्च कहां हो रहा है, यह होती है आपकी राजकोषीय नीति। ठीक है, तो आमतौर पे किसी भी देश में आप देखेंगे यही पाया जाता है कि मौद्रिक नीति हमेशा केंद्रीय बैंक के पास होती है, आपका जो जो भी आपका केंद्रीय बैंक है, जो कि भारत के केस में आरबीआई है, और राजकोषीय नीति जो होती है वो वित्त मंत्रालय के हाथ में होती है कि भाई जैसे सरकार कौन सा टैक्स लगाएगी, किस टैक्स से कितना फायदा होगा, सरकार किस चीज पे सब्सिडी देगी, ये कहां पे खर्चा करेगी, रेलवे पे कितना खर्चा करेगी, सड़कों पे कितना खर्चा करेगी, शिक्षा पे कितना खर्चा करेगी, ये सारी चीजें आती हैं राजकोषीय नीति पे। इसमें आरबीआई का कोई लेना देना नहीं है, ये चुनी हुई सरकार का काम होता है। लेकिन देश में अर्थव्यवस्था को एक सही संतुलन प्रदान करने के लिए, ठीक है, ये जो है, ये जो एक अर्थव्यवस्था को सही संतुलन प्रदान करने के लिए कितनी मुद्रा होनी चाहिए, ये मुद्रा का प्रवाह देश में सही बना रहे, ये काम जो है भारत में reserve bank of india को दिया गया है। ठीक है, इस बात को समझिए। लेकिन ये बात भी आप समझिए, क्या आपको ऐसा लगता है कि राजकोषीय नीति और मौद्रिक नीति एकदम अलग अलग काम करती होंगी? कि सरकार जो है जब राजकोषीय नीति बनाती है तो क्या मुद्रा की उपस्थिति का उस पर प्रभाव नहीं पड़ता? या फिर आरबीआई मौद्रिक नीति बनाते हुए क्या यह नहीं सोचता होगा कि भाई सरकार की राजकोषीय नीति इतनी है, सरकार को तकरीबन इतना खर्चा करने के लिए इतना पैसा चाहिए होगा, तो क्यों ना हम उसके हिसाब से नीति बनाएं। तो वास्तविकता यह है कि ये दोनों संस्थान जो हैं ये आपस में सामंजस्य के साथ काम करते हैं। यह बात सही है कि मौद्रिक नीति का मालिक आरबीआई है और राजकोषीय नीति का मालिक जो है वो सरकार है, लेकिन तब भी आमतौर पे दोनों संस्थानों का जो प्रावधान बनाया गया है वो इस तरह से बनाया गया है कि दोनों संस्थान जो है आपस में सामंजस्य बिठा के, एक प्रकार की ट्यूनिंग बिठा के, ताकि दोनों मतलब दोनों में संबंध अच्छे हों। और इसीलिए आप देखेंगे कि यह माना जाता है कि आरबीआई के जो मुख्य लोग होते हैं, जो खास तौर पे गवर्नर का पद होता है या उसके अलावा जो पद होते हैं, उन पर नियुक्तियां सरकार ही करती है। कई बार यह मांग उठती आई है कि ये देखिए, आप इस बात को समझिए कि आरबीआई के प्रमुख पदाधिकारी जो होते हैं, जो भी आरबीआई के प्रमुख पदाधिकारी हैं, उनकी नियुक्ति कौन करती है? केंद्र सरकार ही करती है।
उनकी नियुक्ति केंद्र सरकार करती है। कई बार यह मांग उठी है कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए, चूंकि आरबीआई एक स्वायत्त संस्था है तो भाई ऐसा करना चाहिए इसकी। अब यार सीधी सीधी बात है ना, केंद्र सरकार बनाएगी तो ऐसे ही लोगों को बनाएगी जो उसके फेवरेबल हो, जो उसको पसंद हो, ठीक है। तो भाई लेकिन इसमें प्रॉब्लम यह भी है कि यह कहा जाता रहा है कि यार एक अगर आरबीआई स्वायत्त संस्था है तो इसकी नियुक्तियां जो है वो कोई स्वतंत्र निकाय से की जानी चाहिए। केंद्र सरकार की नियुक्ति नियुक्तियों के कारण आरबीआई जो है उसकी स्वायत्तता जो है बाधित होती है, उसकी स्वतंत्रता बाधित होती है। लेकिन इसके पक्ष में बेटा तर्क यह, मैं व्यक्तिगत तौर पे इस बात के समर्थन में नहीं हूं। मैं नहीं मानता कि आरबीआई को इतना स्वतंत्र हो जाना चाहिए, क्योंकि देखिए अगर आरबीआई और सरकार, मतलब यह बात सही है कि आप सरकार को आरबीआई को ऐसे कुचलना नहीं चाहिए, आरबीआई को भी काम करने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, अपना विचार देने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, नीति निर्माण की स्वतंत्रता होनी चाहिए। लेकिन अगर आरबीआई और सरकार के संबंध एकदम तनावपूर्ण और खराब ही हो गए और उनमें रोजाना टकराव होने लगे तो यह भी भारत की अर्थव्यवस्था के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और आखिरकार सरकार चुन के आती है, सरकार के पास ज्यादा शक्ति होना जायज है, इसमें कोई संदेह की बात नहीं है कि एक लोकतंत्र में चुनी हुई सरकार के पास अधिक शक्तियां होनी चाहिए। और इसीलिए मेरे विचार में यह थोड़ा सा जो शक्ति का संतुलन है वो सरकार की तरफ झुका हुआ है, ये एक अच्छी बात है, इसमें कोई खास समस्या की बात नहीं है। ऐसे हमने पहले कई बार देखा है इस प्रकार के विवाद होते हुए, जैसे रघुराम राजन जब आरबीआई गवर्नर थे तो हमने देखा कि वो चूंकि वो डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार में बनाए गए थे, तो जब नरेंद्र मोदी की सरकार बनी तो सरकार ने उनको हटाया नहीं या उनसे त्यागपत्र देने को नहीं कहा, लेकिन तब भी आमतौर पे आरबीआई गवर्नर का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है और हर गवर्नर को दो कार्यकाल आमतौर पे दिए जाते हैं। लेकिन रघुराम राजन ने भी दूसरा कार्यकाल नहीं मांगा और सरकार ने भी उनको दूसरा कार्यकाल नहीं दिया। उर्जित पटेल के साथ जब वो गवर्नर थे तो सरकार का थोड़ा सा संबंध अच्छे नहीं थे, उर्जित पटेल और सरकार में असहमतियां थी, तो इस कारण से उर्जित पटेल को भी एक ही कार्यकाल दिया गया तीन वर्ष का। तीन वर्ष उन्होंने काम किया, फिर उन्होंने अपना पद जो है छोड़ दिया, वो भी पढ़ाने के लिए वापस चले गए कि अब मैं शिक्षा दीक्षा के काम में ही रहूंगा। तो ये जो है ये एक संतुलन थोड़ा सा केंद्र सरकार की तरफ झुका हुआ है, इसमें कोई संदेह नहीं है, ठीक है, ये बात भी आप याद रखिएगा। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आरबीआई जो है वो देश की राजकोषीय नीति में किसी प्रकार का योगदान नहीं करता है। जैसे आप देखेंगे कि आरबीआई ने बहुत तरह के देश के आर्थिक विकास में, अगर आप मेरे छात्र छात्रा हैं, आपने मेरे से पढ़ा है तो आपको पता होगा कि भाई मैंने हमेशा बताया है कि आर्थिक विकास में सबसे बड़ी बाधा हमेशा क्या होती है, वो होती है पूंजी की, कि यार पैसा नहीं है भाई, आप कोई उद्योग लगाना चाहते हो, कोई व्यापार करना चाहते हो, जो शुरुआती पूंजी है, जो शुरुआती ऋण है, उसकी कमी सबसे बड़ी बाधा होती है। आमतौर पर यह काम जो है यह सरकार का है कि वो व्यापारियों को ऋण दिलाए, लेकिन उसके बाद भी आरबीआई ने बहुत सारे संस्थान बनाए, जैसे जमा बीमा व क्रेडिट गारंटी योजना के लिए संस्थान बनाए, जमा बीमा व क्रेडिट गारंटी योजना, इसके लिए सरकार ने संस्थान बनाए, आरबीआई ने संस्थान बनाए हैं। औद्योगिक विकास बैंक बनाया है आरबीआई ने, जो कि खास तौर पे उद्योगों को ऋण देता है। कृषि क्षेत्र के विकास के लिए नाबार्ड बनाया है। तो इस प्रकार के संस्थानों की स्थापना जो है ये आरबीआई ने करके एक तरह से राजकोषीय नीति में भी अपना महती योगदान दिया है। इसके अलावा देश में सामान्य तौर पे जो आजकल आप देखते हो इतने तरह के इनोवेशन हो रहे हैं, जैसे यूपीआई वगैरह का इनोवेशन हो रहा है, इतना सारा फिनटेक का विकास हो रहा है, इन सब के लिए भी आरबीआई ने बहुत सारे इनोवेशन हब, इनोवेशन सेंटर बनाए हैं, जिसके जरिए फिनटेक पर नई तरह की रिसर्च होती है और देश का जो एक आर्थिक ढांचा है उसका आधुनिकीकरण आपको देखने को मिलता है। ठीक है, ये बात क्लियर हुई। तो ये जो है ये एकदम बहुत ही स्पष्ट है। तो आरबीआई की जो प्रक्रिया है उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद, जब उन्नीस सौ इक्यानवे, देखिए आरबीआई का एक प्रमुख काम यह भी है, यह आपको पहले बता दूं, आरबीआई का एक प्रमुख काम यह है कि वो बैंकों पर नियंत्रण करे। एक प्रमुख काम जो है वो बैंकों पर नियंत्रण है। नियंत्रण का मतलब यह है कि वो ये देखे कि बैंकों का जो काम है, बैंकों का जो व्यापार है, वो जिस प्रकार के नियम कायदे बनाए गए हैं उनके अनुरूप चल रहा है। बैंकों की जो ऋण देने की क्षमता है बैंकों के पास बरकरार है। बैंकों के जो एनपीए हैं, जो उनके खराब ऋण हैं, वो बहुत ज्यादा नहीं बढ़ गए हैं। अगर कोई बैंक बार बार नियमों का उल्लंघन करता है तो आरबीआई उस पर जुर्माना लगा सकता है, आरबीआई उसके ऑपरेशंस को कुछ दिनों के लिए रोक सकता है, या फिर आरबीआई उस बैंक को पूरी तरह से बंद करने का आदेश भी दे सकता है। अभी कुछ दिनों पहले हमने पेटीएम पेमेंट बैंक के साथ ही होता हुआ देखा कि आरबीआई ने उनको बंद होने का आदेश दिया, उनको सारे ऑपरेशंस रोकने का आदेश दिया, क्योंकि वो निर्देशों का पालन नहीं कर रहे थे, नियमों का निरंतर उल्लंघन कर रहे थे। तो ये बैंकों पर नियंत्रण जो है ये आरबीआई का प्रमुख काम रहा। और उन्नीस सौ इक्यानवे, जब आपको यह पता होगा, उन्नीस सौ इक्यानवे में जब भारत में आर्थिक सुधार हुए, तो आर्थिक सुधारों के साथ यह बात स्पष्ट हुई, आर्थिक सुधारों के साथ यह बात स्पष्ट हुई कि अब हमको और नए और बड़े बैंक लगेंगे। यह आपको मैंने पहले भी बताया है कि भाई इक्यानवे के आर्थिक सुधारों के साथ क्या हुआ, यह बात स्पष्ट हुई कि भारतीय कंपनियां भी अब बड़ी होंगी या बाहर की भी बड़ी बड़ी कंपनियां, वित्तीय संस्थान अब भारत में आएंगे, तो उनको और पूंजी की आवश्यकता होगी, हमको नए और बड़े बैंकों की आवश्यकता होगी। तो इसीलिए आरबीआई की भूमिका में भी परिवर्तन किया गया और आरबीआई की भूमिका जो थी वो अब जो है कर दी गई फैसिलिटेटर की, कि बैंकों को अपना व्यापार खुद करने दो, आप आप बस ये करो कि बैंकों पर नजर रखो, कि वो गड़बड़ ना करें और उनको एक सुरक्षित परिवेश प्रदान करो, एक सुरक्षित परिवेश प्रदान करो। बैंकों के डे टू डे ऑपरेशंस में आरबीआई का दखल कम होना चाहिए। उसके पहले आरबीआई कई सारे बैंकों के शेयर भी रखता था अपने पास, लेकिन यह कहा गया कि यह उचित नहीं है, यह कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। आरबीआई के पास किसी बैंक का कोई मालिकाना हक नहीं होना चाहिए। आरबीआई ने अपने सारे शेयर जो है वो छोड़ दिए। तो आरबीआई की भूमिका में बदलाव हुआ है और देश में आर्थिक स्थायित्व को बनाए रखने में, और इस बात का तो हमें मानना पड़ेगा कि 2008-9 में जब पूरी दुनिया में आर्थिक संकट आया, तब भी भारत और दुनिया भर के बैंक जब बर्बाद हो रहे थे, भारत के बैंकों में उतना असर नहीं पड़ा, भारत के बैंकों में स्थायित्व बना रहा। तो आरबीआई समय समय पर जो जांच पड़ताल करता रहता था, आरबीआई समय समय पर जो कहता था कि भाई जब अच्छा समय हो तो आप बचत करके रखिए ताकि खराब समय पे आपके काम आ जाए, आरबीआई के जो इस तरह के इनिशिएटिव्स थे, उन इनिशिएटिव से बहुत ज्यादा मदद मिली, जिससे भारत का बैंकिंग सेक्टर जो है वो रोबस्ट रहा, उसमें कभी भी ऐसा बहुत बड़ा संकट नहीं आया। कोविड के समय में भी हमने देखा कि आरबीआई ने सरकार की मदद की, सरकार को जब भी अतिरिक्त वित्त की आवश्यकता थी आरबीआई ने प्रदान किया। हालांकि 2018 के आसपास अपने लाभ के ट्रांसफर को लेकर 2018 में, क्योंकि आरबीआई क्या होता है, बहुत सारे ऋण देता है तो उन पर लाभ कमाता है, तो 2018 के आसपास एक आरबीआई और सरकार का एक पब्लिक विवाद हुआ। सरकार का यह कहना था कि आरबीआई जो भी लाभ कमाता है वो सारा का सारा उसे सरकार को दे देना चाहिए। उसका एक प्रमुख कारण यह भी था कि 2019 में चुनाव था, सरकार को बहुत सारे खर्चे करने थे, सरकार को अतिरिक्त पैसा चाहिए था। लेकिन आरबीआई का यह मानना था कि उस लाभ में से हम कितना सरकार को देंगे यह हमें तय करना चाहिए, क्योंकि हम कुछ पूंजी अपने पास भी अपने बफर के तौर पर रखना चाहते हैं। तो सरकार ने तब एक बार सोचा था कि आरबीआई एक्ट में, आरबीआई का जो एक्ट है उसमें एक सेक्शन सेवन है, उसमें एक सेक्शन सेवन है जिसके तहत, बहुत ही हालांकि आपातकालीन सेक्शन है, आमतौर पर इसका प्रयोग किया नहीं जाता, कि किसी जनहित के मामले में सरकार आरबीआई को आदेश दे सकती है और उस आदेश को आरबीआई को मानना पड़ेगा। सरकार ने यहां तक भी सोचा था कि हम सेक्शन सेवन के तहत आरबीआई को आदेश दे देंगे, लेकिन खैर इस मामले को सुलझाने के लिए एक विमल जालान समिति बनाई गई और विमल जालान समिति ने बेसिकली सरकार के पक्ष में ही निर्णय दिया और उन्होंने कहा कि भाई आप ये जो समिति है उसने कहा कि एक चरणबद्ध तरीके से आरबीआई को अपना जो लाभ है वो सरकार को ट्रांसफर करना पड़ेगा सरकार के दिए हुए फॉर्मूले के अनुसार। आरबीआई और सरकार में एक और विवाद की स्थिति जो बनती हुई नजर आई या बाद में ऐसा लगा, वो थी 2016 के विमुद्रीकरण के मामले में।
जब बहुत सारे लोगों का यह कहना था कि भाई चूंकि मौद्रिक नीति का मालिक reserve bank of india होता है, कि भाई भारत में मौद्रिक नीति का मालिक reserve bank of india है, तो कौन सी मुद्रा जायज होनी चाहिए और कौन सी मुद्रा रद्द होनी चाहिए, यह निर्णय भी आरबीआई को करना चाहिए था। और विमुद्रीकरण का निर्णय लेकर सरकार ने आरबीआई के जो अधिकार हैं उनकी अवहेलना की है, आरबीआई के अधिकारों को इग्नोर किया है। आरबीआई की तरफ से हालांकि इस बात को लेकर आधिकारिक तौर पे कुछ कहा नहीं गया, लेकिन तब भी कुछ अपुष्ट सूत्रों से यह पता चला कि आरबीआई के साथ ज्यादा सलाह करी भी नहीं गई थी और आरबीआई से केवल सलाह मांगी गई थी कि आपको क्या लगता है, और उनकी सलाह पर ज्यादा गौर इस मामले में नहीं किया गया। तो यह भी एक आरबीआई के अधिकारों को चुनौती देने जैसा प्रतीत होता है। लेकिन तब भी हम ये कह सकते हैं कि भाई भारत में आमतौर पे आरबीआई और सरकार के जो संबंध हैं वो कमोबेश जो है अच्छे रहे हैं और वो आमतौर पे दोनों संस्थानों ने मिलकर देश के आर्थिक विकास को आगे बढ़ाया है। तो जैसे हम देखते हैं भारत में अन्य कई संस्थानों के सरकारों के साथ संबंध बहुत खराब हो जाते हैं, ऐसा आरबीआई के साथ होता हुआ हमें अभी तक नहीं लगा। तो आरबीआई जो है नब्बे वर्ष का होने वाला है, अपने नब्बे वर्ष की यात्रा में देश के विकास में इसने बहुत योगदान किया है। आने वाले वर्षों में यह संभव है कि वो योगदान का स्वरूप बदले, जैसे जैसे अब क्रिप्टो करेंसी आ रही है, नई नई प्रकार की तकनीक आ रही है, निश्चित तौर पे आरबीआई की भूमिका बदलेगी, लेकिन देश के विकास में इसके योगदान को कम करके तब भी नहीं आंक सकते। ठीक है, चलिए तो भाई जाने के पहले मैं आपको बता दूं एक बार फिर से, चार अप्रैल लास्ट डेट है भाई P to I बैच की, याद रखिएगा। उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे में मिलेगा अगर आप एजे लाइव कोड लगाएंगे। अट्ठारह किताबों के सेट के साथ आपको यह मिलेगा। रोज तीन घंटे का live lecture, daily practice questions, test series, practice questions का इवैल्यूएशन, मेंटोरशिप और आपको हैंड रिटन नोट्स, और अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो दिल्ली में आके हमारे साथ रहना, खाना, पढ़ना, सब कुछ सब कुछ आपका इसी फीस में इंक्लूडेड हो जाएगा उनतीस नौ सौ निन्यानवे में, प्लस अट्ठारह किताबें जो आपके घर पहुंचेंगी। तो आपको एजे लाइव कोड लगा के इस बैच से जुड़ना है और अपनी तैयारी को व्यवस्थित करना है। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.